So hello friends, welcome back to our channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली उत्तराखंड के फेमस टेस्टी भट के जौ और झोई की रेसिपी और जीरे का नमक बनाना। तो इसके लिए सबसे पहले हमने साठ से सात से आठ घंटे जो हमारे भट है उसको अच्छे से भिगो लेना है और इन्हें पीस लेना है। फिर यहाँ पे मैंने ले ली है एक लोहे की कढ़ाई, आप चाहे तो सिल्वर की कढ़ाई में बना सकते हैं, लेकिन इसका जो टेस्ट है वो लोहे की कढ़ाई में आता है, इसलिए मैंने ले लिया है लोहे की कढ़ाई में तेल और इसको रख दिया गर्म होने। और वहाँ पीसूँगी अब मैं अपने भट। तो यहाँ पे मैंने अपने भट ग्राइंडर में पीस लिया, आप चाहे तो सिलबट्टे में भी पीस सकते हैं, इससे टेस्ट और अच्छा आता है। फिर यहाँ पर जब तक ये मैंने पीसा, यहाँ पानी में आना स्टार्ट हो गया बॉईल, इसमें तेल नहीं डालना। फिर मैंने थोड़े से चावल पका लिए, इसमें एक कटोरी, मैंने इसमें एक कटोरी चावल डाले और पहले मैंने चावल को पाँच से दस मिनट अच्छे से पका लिया। यहाँ पे जब मेरे चावल पक गए, यहाँ पे फिर मैंने इसमें थोड़ा थोड़ा करके अपना जो मैंने भट का मिश्रण बना रखा है, तैयार किया है, उसको मैंने धीरे धीरे करके सारा डाल दिया और फिर इसको मैं अच्छे से हिलाती गई। अगर हम इसको हिलाएंगे नहीं तो इनके फटने का भी डर रहता है, इसलिए इसको हम अच्छे से फेंटते रहेंगे, जिससे जो हमारे भट का जो है वो हमारा फटे ना और अच्छा सा बनकर तैयार हो जाए। हम इसको जितना ज़्यादा उबालते हैं ये उतने ही टेस्टी बनते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको बहुत अच्छे से उबाल लूँगी। यहाँ पे मैं इसको दस से बारह उबाल दूँगी, जिससे टेस्टी बनकर तैयार होगा। यहाँ पर इसमें देखो बॉईल भी आने लग गया है, धीरे धीरे इसमें आ रहे हैं बॉईल और मैं इसको हिलाते रहूँगी। हिलाने रहने, हिलाते रहने से फटते नहीं हैं और काफ़ी स्वादिष्ट बनकर तैयार होते हैं। और यहाँ पर मेरे बॉईल आ चुके हैं, पाँच से सात बॉईल मेरे आ चुके हैं, लेकिन मैं इसको और अच्छे से पकाऊंगी जब तक का कि बहुत थोड़े डार्क डार्क से ना हो जाए। इसके साथ चावल बनाने की भी ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि इसमें ऑलरेडी चावल पड़ जाते हैं, इसलिए इसके साथ झोई डाली जाती है और जीरे का या फिर लहसुन का नमक डाला जाता है। तो आप चाहें तो बना सकते हैं इसके साथ लहसुन का नमक, लेकिन यहाँ पर मैं तो शेयर करने वाली हूँ आपके साथ सिंपल सा जीरे का ही नमक। तो चलिए यहाँ पे पहले देख लेते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारे उबाल आ चुके हैं और ये काफ़ी डार्क डार्क सा दिखने लग गया है। अब इसको हम लो फ्लेम पर छोड़ देंगे और ये जब तक पकेगा वहाँ पे हम बना लेंगे अपने लस ओ जीरे का नमक। तो मैंने एक तवे पर जीरा अच्छे से भून लिया, फिर एक जार में ले लिया थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हरी मिर्च उसमें डाल दिया, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक पाउडर और इसको अच्छे से पीस कर अपना नमक तैयार कर लिया। और यहाँ नमक तैयार है और जब तक नमक तैयार किया यहाँ पर तैयार हो गया मेरा भट का जौ। अब हम बना लेते हैं अपनी झोई। झोई के लिए सबसे पहले मैंने थोड़ा सा ले लिया बेसन, इसमें डाल दिया मैंने नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मैं ऐड कर लूँगी यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा ऐड करूँगी मैं यहाँ पर धनिया पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें आप चाहें तो दही दही डाल सकते हैं या डाल सकते हैं लस्सी। मैंने यहाँ पर लस्सी का यूज़ किया है। फिर एक कढ़ाई में रखेंगे तेल और उसको गर्म होने देंगे। फिर इसमें ऐड कर लेंगे हम जीरा। जीरा ऐड करने के बाद जो हमने पानी बना रखा है उसका, इस पानी को हम सारा डाल देंगे, इसको अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पर देखो झोई में पाँच से सात उबाल आए हैं और झोई देखने की काफ़ी अच्छी हो गई है। जब इसमें पाँच से सात उबाल आ जाए फिर इसमें आप थोड़ा सा ऐड कर लेना कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी ऐड करने से झोई जो होती है काफ़ी टेस्टी बनने लग जाती है, इसका स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। और कस्तूरी मेथी को ऐड करने के बाद इसको आपने पाँच से सात मिनट छोड़ देना है। तो यहाँ पर तैयार है गर्मा गर्म झोई, हमारा नमक और यहाँ पर तैयार है हमारे भट के जौ। तो ये रहे हमारे, हमारी गर्मा गर्म झोई और ये रहा हमारा नमक और यहाँ पर तैयार है हमारे भट के जौ। तो मैं इसको प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने प्लेट में सर्व कर लिए। थोड़ा सा एक साइड मैंने जौ डाल दिया, भट का थोड़ा सा डाल दिया मैंने झोई और एक साइड डाल दिया मैंने नमक। तो फ्रेंड मुझे कमेंट करके आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। और मुझे ये भी ज़रूर बताएँ भट का जौ और झोई, लहसुन का नमक या जीरे का नमक नमक किस किस ने खाया है, किस किस ने ट्राई किया है। Thank you so much.